हाँ जी, गुड मॉर्निंग साथियों, स्वागत है आपका इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। साथियों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि क्लासिफिकेशन हमारा चल रहा है टॉपिक, और क्लासिफिकेशन के बारे में कल हम गहनता से चर्चा कर चुके थे, तो उसी को आज टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए हम इस टॉपिक पर आगे चलते हैं, जिसमें हम आज प्रायोगिक वर्गीकरण को पढ़ेंगे। साथियों, आज की जो क्लास है एक घंटे मैंने लेट इसलिए क्योंकि यहाँ लाइट नहीं आ रही थी, लाइट अब भी नहीं आ रही, लेकिन फिर भी आ, मैं कोशिश करूंगा कि एक घंटे तो आपकी क्लास ले ही लूँ, ठीक है, क्योंकि यहाँ एसी नहीं चल पा रहा और गर्मी लग रही है, इस वजह से मैं क्लास नहीं ले पाया था। तो आज का जो टॉपिक हमारा रहने वाला है, ये टॉपिक हमारा रहने वाला है प्रायोगिक वर्गीकरण के सोपान। अब प्रायोगिक वर्गीकरण के सोपान क्या होते हैं, तो डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने कहा था कि एक प्रायोगिक वर्गीकरण का एक स्टेप को लेके कई सारे स्टेप दिए, लगभग नौ स्टेप दिए उन्होंने, और नौ जो स्टेप दिए थे, डॉक्टर रंगनाथन ने कहा था कि यदि आप नॉर्मल वे में वर्गीकरण करते हो, कोई भी किताब आती है आपके पास, कोई भी टाइटल आता है, तो आप जब नॉर्मल वर्गीकरण करते हो तो उस वर्गीकरण में क्या होता है, उस वर्गीकरण में गलती होने की एक बार को संभावना रह जाती है। लेकिन उन्होंने कहा कि एक प्रायोगिक वर्गीकरण का सूत्र देने का उन्होंने एक तरीके से सूत्र उन्होंने दिया था, उस प्रायोगिक वर्गीकरण में नौ स्टेपों में से होकर गुजरना पड़ता है, ठीक है, उसमें नौ स्टेप होते हैं, नौ स्टेपों में होकर ही गुजरना पड़ता है, तब जाके हम किसी पुस्तक का टाइटल और उस टाइटल से हम उसका कॉल नंबर बना पाते हैं, ठीक है। कॉल नंबर का मतलब ये होता है कि जो पुस्तक को दी जाने वाली एक कृत्रिम संख्या होती है, जो पुस्तक का टाइटल होता है, जैसे मान लीजिए एक गोदान नाम की पुस्तक है, उस गोदान नाम की पुस्तक का हम क्या करते हैं, लाइब्रेरी साइंस की जो कॉलन क्लासिफिकेशन है या कोई भी क्लासिफिकेशन की स्कीम है, उस क्लासिफिकेशन की स्कीम के हिसाब से उसको नंबर देने का काम, वो उसका होता है कृत्रिम नाम बनाना, ठीक है। तो ऐसे करके हम लोग आज का टॉपिक जो है वो टॉपिक हम पढ़ेंगे अपना कौन सा, प्रायोगिक वर्गीकरण के सोपान। तो साथियों, हमारा जो टॉपिक है, आप हेडिंग डाल लीजिए, प्रायोगिक वर्गीकरण के सोपान। ये जो टॉपिक है, इस टॉपिक पे हम आज चर्चा पूरी तरह से करने वाले हैं और बाकायदा आप लोगों को उदाहरण के द्वारा हम इसको समझाने की आपको कोशिश करेंगे। तो साथियों, ये जो टॉपिक है, इस टॉपिक में से एक प्रश्न आने की संभावना बनती है और कैसे प्रश्न आएगा वो मैं आपको साथ साथ बताते चलूंगा। कल हमने बेसिक क्लासिफिकेशन को लेकर चर्चा कर ली थी, जिसमें हम लोगों ने क्लासिफिकेशन के बारे में पढ़ा था, जिसमें हमने कहा था कि भाई क्लासिफिकेशन जो है एक आंग्ल भाषा का शब्द है जो क्लासिस, लैटिन भाषा के शब्द क्लासिस से मिलकर बना है। और क्लासिफिकेशन का यदि जनक कोई कहे जाए, क्लासिफिकेशन के यदि जनक कहे जाएं तो जनक कौन कहे थे, मैंने अरस्तु को बताया था। इसी में मैंने आगे जब बढ़ा तो इसमें मैंने बताया था कि भाई लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन के जनक कौन है, तो मेलविन डेवी को बताया। फिर मैंने कहा था कि भारत में अगर क्लासिफिकेशन के जनक कही जाएँगे तो कौन है? तो वो डॉक्टर एस आर रंगनाथन है। ऐसे मैंने आपको बताया था। और क्लासिफिकेशन स्कीम जो बनाने वाले होते हैं, जो जैसे सीसी हुई, डीडीसी हुई, यूडीसी हुई, तो इन स्कीमों को बनाने वाले जो व्यक्ति हैं वो कौन कहलाएँगे? वो क्लासिफिकेशनिस्ट कहलाएँगे। और जो इन विधियों का प्रयोग करके किसी लाइब्रेरी में क्लासिफिकेशन करने का काम करते हैं तो उसको क्या कहेंगे? क्लासीफायर कहेंगे। तो मैंने ये चीज़ें आपको बहुत जनरल बातें थी जिसमें हमने उस क्लासिफिकेशन के उद्देश्यों के बारे में बताया, उसकी आवश्यकताओं के बारे में बताया, उसके कार्यों के बारे में बताया। ये सारी चीज़ें हम कल डिस्कस कर चुके थे। तो आज की जो क्लास है ये क्लास हमारी होगी किसकी? प्रायोगिक वर्गीकरण के सोपान। तो ये आपको हेडिंग डालनी है, प्रायोगिक वर्गीकरण के सोपान। अब देखो ये स्टेप पढ़ेंगे हम, स्टेप किसके? प्रैक्टिकल अगर क्लासिफिकेशन करते हैं तो। अब प्रैक्टिकल क्लासिफिकेशन को देने वाले व्यक्ति कौन थे? ये जो दिए थे, ये, ये जो प्रैक्टिकल क्लासिफिकेशन के जो सोपान बताए थे वो डॉक्टर एस आर रंगनाथन के द्वारा बताए थे। ठीक है, एस आर रंगनाथन जी के द्वारा ही ये सोपान बताए थे और इन सोपानों को लेकर हम चर्चा कर रहे हैं। तो डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने ये जो सोपान बताए थे, इन सोपानों की बात करें तो ये टोटल जो कुल सोपानों की संख्या थी, तो कुल सोपानों की संख्या कितनी थी? कुल सोपान जो है, कुल सोपान है नौ, और इन नौ सोपानों को हम तीन भागों में बांट सकते हैं। कितने भागों में? तीन भागों में बांटते हैं। कितने भागों में बांटते हैं? इन नौ सोपानों को हम तीन भागों में बांटते हैं। अब तीन भागों की बात करें तो एक तो होता है अपना आइडिया, आइडिया प्लान, ठीक है, दूसरा होता है हमारा वर्बल प्लान, और तीसरा होता है हमारा नोटेशन प्लान, है ना। ये नौ जो सोपान है डॉक्टर एस आर रंगनाथन के द्वारा दिए, प्रायोगिक वर्गीकरण के सोपान नौ स्टेप दिए। आपको याद क्या करना है कि प्रायोगिक वर्गीकरण के बारे में हम पढ़ रहे हैं। क्लासिफिकेशन एक नॉर्मल क्लासिफिकेशन करते हैं, उसमें गलती होने की एक बार को संभावना रह जाती है, लेकिन यदि हम इस प्रायोगिक वर्गीकरण के जो नौ स्टेप हैं, इन नौ स्टेपों में से होके हम किसी टाइटल को निकालेंगे तो हमारी जो कॉल नंबर बन के हमारे पास आएगा फाइनली, वो कॉल नंबर एकदम सटीक हमके हमारे पास आएगा, तो वो गलती रहने की संभावना जो है बिल्कुल जीरो रह जाती है। तो उसके लिए डॉक्टर रंगनाथन ने कुल नौ सोपान दिए, और नौ सोपानों की बात करें तो नौ सोपानों को यहाँ पर हम कह सकते हैं कि तीन भागों में बांटने की उन्होंने कोशिश की थी, जिसमें हम देखते हैं वैचारिक, क्या हो गया? वैचारिक। हिंदी में बात करें तो वैचारिक, दूसरा है शाब्दिक, दूसरा है शाब्दिक और तीसरा हमारा कौन सा है? अंकन। तो ये तीन भागों में इन नौ स्टेपों को बांटा था और नौ स्टेपों को तीन भागों में कैसे बांटा था वो हम इसमें आगे देखेंगे। तब तक का आप इतना लिख लीजिए, है ना, इतना लिख लीजिए। और इसमें हम देखो आगे बढ़ते हैं। इसमें नौ स्टेप कितने टोटल कितने सोपान हैं? नौ सोपान हैं और कितने भागों में बांटा है? तीन भागों में हमने बांटा है। कितने भागों में बांटा है? तीन भागों में बांटा है। अब तीन भागों में ये देखिए आप जीरो से लेके यहाँ पर ये आपको ध्यान रखना है कि जो सोपान है, जो अपने स्टेप हैं, ये स्टेप हमारे जीरो से स्टार्ट होते हैं। ये आप लोगों को बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। प्रायोगिक वर्गीकरण कर रहे हैं। डॉक्टर रंगनाथन ने नौ प्रायोगिक वर्गीकरण के लिए कहा था कि भाई नौ जो होते हैं स्टेप होते हैं, ठीक है। तो नौ स्टेपों में हम बात करते हैं किसकी? नौ स्टेपों में सबसे पहला स्टेप जो हमारा है वो जीरो से स्टार्ट होता है, ये आप लोगों को याद रखना है। तो जीरो, वन, टू, थ्री और फोर, ये जो है जीरो से लेके चार तक के जो सोपान हैं, जीरो से लेके चार तक के जो सोपान हैं, इन सोपानों को हम कितने किस भाग में बांटे हैं? हम लोगों ने यहाँ पे देखा था, हम लोगों ने यहाँ पे देखा था कि नौ सोपान है, तीन भागों में बांटे हैं, जिसमें हमारा वैचारिक, कौन सा? वैचारिक के रूप में यहाँ पर वैचारिक, ये किसमें आ गया? वैचारिक में आ गया, ठीक है, वैचारिक। दूसरा है हमारे पांचवें नंबर का, पांचवें नंबर का जो होता है ये होता है शाब्दिक। कौन सा होता है? शाब्दिक होता है। और ये छठवें और सातवें नंबर का जो होता है ये होता है अंकन। क्या होता है? अंकन से संबंधित होता है। तो कहने का मतलब यही है कि हमारे जो डॉक्टर एस आर रंगनाथन है उन्होंने तीन यहाँ पर इनको भागों में बांटा है। नौ स्टेप है टोटल। पहला स्टेप जीरो से स्टार्ट हो रहा है, अंतिम स्टेप जो है आठवें नंबर पर जाकर खत्म हो रहा है, और अंतिम जो स्टेप होता है वो इनमें नहीं आता है क्योंकि ये बाद में जोड़ा गया था। किसके लिए? वेरिफिकेशन के लिए जोड़ा था। अब ये पूरा की पूरा आप लोगों को याद करना है, ठीक है, पूरा की पूरा आप लोगों को याद करना है। कैसे याद करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। आप लोगों को याद करना है ये इंग्लिश में, हिंदी में आप एक बार देख सकते हैं, लेकिन हिंदी इसमें बहुत डिफिकल्ट आप लोगों के लिए पड़ेगी, लेकिन मैं यहाँ पर आपको इंग्लिश में भी अभी तुरंत याद करवा दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर बात कर रहे थे किसकी? बात कर रहे हैं नौ स्टेपों की। नौ स्टेपों में सबसे पहले आइडिया, ठीक है, दूसरा कौन सा था? वर्बल, और तीसरा नोटेशन, ठीक है। इन तीन भागों में इसको बांटा है, जिसमें सबसे पहले किसका है? जीरो से यहां पर स्टार्ट हो रहा है। अब आप लोगों को जीरो से लेके चार तक का एक बार देखना है जो वैचारिक वैचारिक के हैं, ठीक है। जीरो से लेके चार तक के देखने हैं जो वैचारिक वैचारिक के हैं, जिसमें हम अब याद कैसे करेंगे? हम लोगों को डायरेक्ट एकदम ऐसे याद करना है, row title, full title, kernel title, analysis title, ऐसे करके याद करना है। और जब हम इसको उदाहरण, इसके बाद में हम इसको उदाहरण देके आपको समझाएंगे तो आपके एकदम समझ में ऐसे आ जाएगा। और एकदम ये जो है बिल्कुल क्रमबद्ध याद करने हैं, याद रखना, क्योंकि एग्जाम में प्रश्न कैसा पूछा जाता है कि प्रायोगिक वर्गीकरण के कितने स्टेप हैं, तो आपको आंसर देना होगा। अब सुनने की कोशिश करना प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं। प्रायोगिक वर्गीकरण के कितने कुल कितने स्टेप हैं, तो आप लोगों को आंसर देना होगा नौ। प्रायोगिक वर्गीकरण के स्टेपों का क्रम है ज़ीरो से लेके आठ, ज़ीरो से लेके नौ, एक से लेके नौ, इस तरीके से अगर आपसे पूछ लिया जाए तो ज़ीरो से लेके आठ, कितना? ज़ीरो से लेके आठ, इस तरीके के स्टेप चलते हैं। प्रायोगिक वर्गीकरण में आठवें नंबर का स्टेप, स्टेप आठ जो क्या दर्शाता है? स्टेप आठ क्या दर्शाता है? वेरिफिकेशन दर्शाता है। क्या आंसर देना है? वेरिफिकेशन दर्शाता है। फिर आपसे प्रश्न पूछ लिया जाएगा कि प्रायोगिक वर्गीकरण में शाब्दिक शाब्दिक धरातल जिसको कहते हैं अपन बर्बल प्लेन, बर्बल प्लेन को प्रदर्शित करता है। तो बर्बल प्लेन को कौन सा प्रदर्शित करता है? पाँचवें नंबर का, जिसको बोलते हैं title in standard term, title in standard term. ये आप लोगों को उतार लेना है, याद रखना, ठीक है। इसकी जो कहानी है वो उदाहरण से हम एकदम ऐसे समझ जाएँगे, आप लोगों को महसूस हो जाएगा कि हाँ ये चीज समझ में आ गई। अभी एक बार को ऐसा लग रहा होगा कि ये क्या है, कैसे याद होंगे, मैं अभी इसी क्लास में आप लोगों को याद करवा दूँगा पूरा, ठीक है। इसी क्लास में आप लोगों को पूरा याद करवा दूँगा जब मैं एग्जाम्पल के द्वारा आप लोगों को ये समझाऊँगा तब, ठीक है। तो यहाँ तक की कहानी हो गई। अब बात करते हैं इस तरीके के प्रश्न जो आते हैं वो मैंने बता दिया। अब इसमें से और प्रश्न कैसे आते हैं जो अंदर से आते हैं, ठीक है। ये तो हो गया एक तरीके से भारी स्ट्रक्चर। तो अंदर से प्रश्न कैसे पूछा जाएगा वो आप लोग यहाँ सुनने की कोशिश करना, साथ में ही आप लोगों को समझना है। सबसे पहला होता है देखो रॉ टाइटल। जब हम किसी भी किताब का टाइटल मतलब जो है कॉल नंबर बनाने की जब हम वहाँ पर कॉल नंबर बनाते हैं, कोई भी टाइटल हो, जैसे मान लीजिए हमारी लाइब्रेरी है, लाइब्रेरी में हमारे पास किताब आई, तो किताब जब हमारे पास आती है तो सबसे पहला काम तो ये रहता है कि उस किताब को आते ही हम एक्सेशन रजिस्टर में चढ़ाने का काम करते हैं, ठीक है। कौन से रजिस्टर में? एक्सेशन रजिस्टर में। एक्सेशन रजिस्टर क्या होता है? एक परिग्रहण पंजिका होती है जो एक लाइब्रेरी का सबसे स्थायी रजिस्टर होता है। उस रजिस्टर में क्या होता है कि जैसे जैसे जिस क्रम में किताब आती है उसी क्रम में हम क्या करते हैं, उनकी एंट्री करने का काम हम लोग करते हैं। कैसे? जैसे हमारे पास किताब आई, हमने देखा एक्सेशन रजिस्टर में चार हजार तक की किताबें हैं, चार हजार नंबर तक की किताब है। अब फिर एक किताब और हमारे पास आती है तो हम अगली किताब को चार हजार एक नंबर देंगे। देने के बाद उसका टाइटल लिखते हैं, उसका ऑथर लिखते हैं, कहाँ से वो आई है। तो ऐसे वो एक्सेशन नंबर का हम जो काम देने, देने का जो काम करते हैं वो इस तरीके से करते हैं। तो एक्सेशन नंबर देने के लिए एक्सेशन रजिस्टर काम में लिया जाता है और एक्सेशन रजिस्टर जो काम में लिया जाता है लाइब्रेरी का सबसे स्थायी रजिस्टर वो कहलाता है, ठीक है। परिग्रहण पंजिका जिसको कहते हैं। इसके बारे में हम जब मैनेजमेंट की यूनिट पढ़ेंगे तो हम पूरा एक्सेशन रजिस्टर का कितना आकार होता है, कितने उसमें कॉलम होते हैं, कौन-कौन से कॉलम होते हैं, कौन से कॉलम में क्या लिखा जाता है, ये सारा की सारा हम मैनेजमेंट वाली यूनिट में पढ़ेंगे। लेकिन अभी यहाँ पर हम सिर्फ क्लासिफिकेशन को लेकर चर्चा कर रहे हैं। तो क्लासिफिकेशन जो है, क्लासिफिकेशन करने के लिए सबसे पहले हमने जब एक्सेशन रजिस्टर में उसकी एंट्री कर ली, एंट्री करने के बाद फिर हम देखते हैं कि उसका टाइटल क्या है। फिर हम क्या करते हैं कि क्लासिफिकेशन उसका करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि उसका टाइटल क्या है। अब मान लीजिए एक किताब आपके पास आई और किताब आने पर आप लोगों ने देखा कि उसका टाइटल है, एक हिंदी की किताब है जिसका टाइटल है गोदान। क्या टाइटल है? गोदान उसका टाइटल है। तो गोदान टाइटल है तो गोदान किसकी है? मुंशी प्रेमचंद की। तो कहने का मतलब मैं उदाहरण से ही आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि जो टाइटल होता है उसको कौन सा टाइटल बोलते हैं? वो जो सबसे ऊपर हमारे पास लिखा हुआ होता है, किसके किताब के ऊपर जो लिखा हुआ होता है उसको हम बोलते हैं रो टाइटल। मतलब एक तरीके से उसका कच्चा मटेरियल, मतलब उसका एक, एक नाम, जो नाम किताब वाले ने वहां पर हमको दिया है। जैसे हमारी किताब है जिसका नाम है लिस्पीडिया, तो लिस्पीडिया नाम की जो किताब है उसका नाम L I S P E D A. तो कहने का मतलब लिस्पीडिया नाम की जो किताब है उसका एक सिंपल सा टाइटल जो है वो लिस्पीडिया ही है, ठीक है। अब वो हो गया उसका रो टाइटल। क्लियर है? किताब आई, किताब पे हमने टाइटल देखा, टाइटल देखा तो वो कौन सा टाइटल हो गया? रो टाइटल। देखो थोड़ा सा दिमाग लगाने की और थोड़ा सा समझने की आप लोग कोशिश करना, बहुत इजी टॉपिक है। प्रायोगिक वर्गीकरण पढ़ रहे हैं, नौ स्टेप इसके पढ़ने वाले हैं, तीन भागों में इसको बांटा है। जीरो से लेके चार तक का जो है वो कौन सा भाग है? वैचारिक भाग है, जिसको आइडिया प्लान कहते हैं। दूसरा इसका कौन सा है? पांचवें नंबर का जो स्टेप है, जीरो फाइव नाम से जो स्टेप है इसका, वो स्टेप कौन सा है? शाब्दिक है, मतलब वर्बल प्लान है। और छठवें और सातवें नंबर का जो स्टेप है वो कौन सा स्टेप है? छठवें और सातवें नंबर का जो स्टेप है वो उसका नोटेशन प्लान है, ठीक है। और जो लास्ट में रह जाता है आठवें नंबर का, जो बाद में दिया गया था, वो सिर्फ वेरिफिकेशन के काम आता है कि जितना भी काम हम लोगों ने किया है उसका वेरिफिकेशन, मतलब उसका एक तरीके से सत्यापन किया जाता है कि क्या जो हमने किया वो सही है। बस ये समझने की बात है। मैंने आप लोगों को कहा था कि सेकंड जो यूनिट है ये समझने की यूनिट है, इसमें आप रट तो सकते हो लेकिन उससे पहले समझने की कोशिश करना बहुत जरूरी है। और मैंने आप लोगों को कई बार ये चीज कही है कि यदि मान लीजिए आप लोगों ने एक बार को प्रैक्टिकल जो है नहीं भी पढ़ा होगा, तब भी मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों के जो ये प्रैक्टिकल यूनिट है ये बहुत अच्छे से समझ में आ जाए। और ज़्यादा नहीं तो मैं इतना तो आप लोगों को करवा के ही जाऊंगा, इतनी याद तो मैं आपको बताते ही जाऊंगा, इतनी याद तो मैं करवाता ही जाऊंगा कि आप जो है एग्जाम में अपना प्रश्न सॉल्व करके आ जाओगे, ठीक है। तो ये जो है ये आपको समझने की बात है, एक बार सिर्फ समझना है, समझ जाओगे तो ही इजी आपको एक ही बार में लग जाएगा। मैंने सबसे पहले बताया कि हमारे पास जीरो नंबर पे जो होता है स्टेप नंबर जीरो, सोपान नंबर जीरो, ये जो होता है ये कौन सा होता है? रॉ टाइटल होता है, जिसको हिंदी में हम क्या बोलते हैं? अपरिष्कृत आख्या। अब हिंदी में देखो कितना टफ पड़ रहा है, आप इंग्लिश में ही इन सोपानों को याद करना, ध्यान रखना, कोशिश करना आप लोग कि इंग्लिश में ही इन सारे स्टेप्स को याद कर लो, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि ये रॉ टाइटल होता है। कौन सा टाइटल होता है? रॉ टाइटल होता है। तो रॉ टाइटल जो किताब पे लिखा हुआ होता है, किस पे लिखा हुआ होता है? किताब पे जो लिखा हुआ होता है उसको हम क्या बोलते हैं? रॉ टाइटल कहते हैं। फिर उसके बाद में दूसरे नंबर पर दूसरा स्टेप आता है जिसको हम बोलते हैं फुल टाइटल।
मतलब ये जो अपना कौन सा रो टाइटल है, जैसे मान लीजिए गोदान की किताब थी तो गोदान की किताब तो हमारे पास डायरेक्ट टाइटल दिख रहा था हमको किताब पे, लेकिन हमको उसको क्या करना है, फुल बनाना है। अब फुल कैसे बनाएँगे कि जैसे मान लीजिए गोदान की किताब है तो मुंशी प्रेमचंद का उपन्यास गोदान, हिंदी उपन्यास गोदान, ऐसे करके हम उसका क्या बना लेते हैं, एक फुल टाइटल बना लेते हैं। ठीक है, कैसे बना लेते हैं? और ये सारी डिटेल जो होती है किताब में लिखी हुई होती है, जितनी भी डिटेल होती है सारी की सारी ये जो हमारे पास कोई किताब आती है तो उसमें लिखी हुई होती है। अब आप लोग ये ना सोचें कि सर हमें कैसे पता चलेगा कि मुंशी प्रेमचंद का ही ग्रंथ है। तब आप लोगों को यहाँ इतना सा दिमाग लगाने की जरूरत है कि भाई ये जो हमारे पास टाइटल दे रखा है तो उस टाइटल के अंदर भी अगर अपन खोल के देखेंगे तो उसमें और भी कई सारी चीजें लिखी होती हैं, ऑथर का नाम भी लिखा होता है और उसका कुछ थोड़ा बहुत विवरण भी किताब में लिखा होता है। ठीक है, आप लोग अपने आप को एक लाइब्रेरियन मान के चलिए, आप स्टूडेंट नहीं माने, अपने आप को स्टूडेंट नहीं माने, आप तो अपने आप को एक लाइब्रेरियन मान के चलो। और लाइब्रेरियन जब आप अपने आप को मान के चलोगे तब जाके चीजें आपके लिए आसान लगेंगी। आप कतई ना सोचिए कि हम एक स्टूडेंट हैं, स्टूडेंट बन के ना पढ़िए, आप लोग लाइब्रेरियन बन के पढ़िए कि हम एक लाइब्रेरियन हैं, हमारे पास किताब आती है, आती है तो हम उस किताब को देखते हैं, देखते ही उसको एक्सेशन रजिस्टर में उसकी एंट्री कर देते हैं। एंट्री करने के बाद क्या होता है, उस किताब का हम टाइटल देखते हैं, टाइटल देखने के बाद इस सारे जो नौ स्टेप हैं उनसे उन टाइटल को गुजारा जाता है और फाइनली हम उसका call number, class number, book number जो भी बनाना होता है वो हम उसका क्या कर लेते हैं, बना लेते हैं, जो एक कृत्रिम संख्या होती है। डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने परिभाषा में भी कहा था, आप लोगों को याद हो तो कल जब मैंने परिभाषाएँ क्लासिफिकेशन की बताई थी तो उन्होंने कृत्रिम भाषा का नाम लिया था, याद हो तो। तो कहने का मतलब सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे यही है कि जो है पहला हमारा टाइटल आया, टाइटल को हमको क्या करना है, उस टाइटल को हमें फुल करना है। ठीक है, फुल कैसे करना है कि जैसे गोदान नाम की किताब आई थी तो वो तो उसका उसका हो गया रो टाइटल। फुल कैसे करना है कि मुंशी प्रेमचंद का हिंदी उपन्यास गोदान, ऐसे करके उसको हम क्या कर लेते हैं, फुल कर लेते हैं। इसका उदाहरण देके हम समझेंगे। अभी सिर्फ आपको एक बार ब्रीफ में आपको समझा देता हूं कि कैसे कैसे इसमें जो स्टेप है, इन स्टेपों का काम इसमें कर रहे हैं। इनको एक बार ब्रीफ आप लोगों को समझना है, लेकिन इसके बाद में हम समझेंगे पूरा एकदम प्रॉपर उदाहरण के द्वारा। तो ये जो टॉपिक है बहुत अच्छे से और बहुत शानदार तरीके से आपका क्लियर होने वाला है और एक प्रश्न आने की पूरी पूरी संभावना इसमें से रहती है। अब वो प्रश्न कैसे आएगा उसका भी पूरा प्रकार मैं बता दूँगा, तब आप लोगों को याद कैसे करना है ये कतई समझ में आ जाएगा। तो आप निश्चिंत रहें। सबसे पहले रो टाइटल, तो रो टाइटल जो होता है हमेशा कैसा होता है, कच्चा एक तरीके से अपरिष्कृत आख्या होती है जो किताब पे लिखी हुई होती है। अब गोदान आया, गोदान का जो टाइटल है हमने फुल कर लिया, तो दो स्टेप हमारे पूरे हो गए। बहुत सिंपल था ना। पहला स्टेप में सिर्फ क्या हुआ था, रो टाइटल को लिख लिया था। दूसरे स्टेप में क्या हुआ था कि रो टाइटल को ही हमने क्या कर लिया था, फुल कर लिया था। तो दो तो आपके एकदम से क्लियर हो गए। लास्ट का जो है वो वेरिफिकेशन वाला है, तो ये तो इसमें भी कोई दोहराए नहीं है कि जितना भी हमने किया उसका वेरिफिकेशन करना है बस। तो तीन टाइटल तो आपके ऐसे ही हो गए। अब आगे चलते हैं हम कर्नल टाइटल पर।
कर्नल टाइटल। अब कर्नल टाइटल का मतलब क्या होता है? कर्नल टाइटल का सीधा सीधा मतलब होता है कि मूल पदों में आख्या। मूल पदों में आख्या का मतलब क्या होता है? मूल पदों में आख्या का मतलब होता है कि जो इसमें कुछ ऐसे शब्द होते हैं, उन शब्दों को जैसे ए एन डी का प्रयोग कर दिया था हमने, या फिर हम कह सकते हैं कुछ एंड का प्रयोग कर दिया था, या फिर अपन कह सकते हैं कि उसमें कुछ हिंदी का है तो हिंदी में और तथा इस तरीके की जो अपन को दिखते हैं ना, वो जो है उन सबको क्या कर देते हैं, हटा देते हैं। उन सबको क्या कर देते हैं, हटा देते हैं। तो उसमें जो कर्नल कर्नल चीज है, कैसे कि जैसे गोदान, मुंशी प्रेमचंद, है ना, उपन्यास, ऐसे करके जो तीन जो उसके जो मेन मेन चीज है उनको हम निकाल लेते हैं। याद रखना, सबसे पहले मैंने क्या बताया था, रो टाइटल, दूसरे स्टेप पे फुल टाइटल, फुल कर लिया, फिर उसमें कर्नल, कर्नल का मतलब उसमें जो फालतू की जो चीजें थी, ए एन डी हुआ, एंड हुआ, है ना, और भी कई सारे ऐसे टर्म उसमें लगे हुए हैं, तो उनको हटा देते हैं और जो मेन मेन चीज है उसका कर्नल कर्नल है उसको हम लिख देते हैं, मतलब उसके मूल पदों को ही लिखते हैं बस। तो ये इसका तीसरा यहाँ पर स्टेप हो जाता है, मतलब स्टेप तो जीरो हो जाता है लेकिन यहाँ पर अपना तीन हो गए। तीसरा अपन करते हैं एनालिसिस, मतलब उसका विश्लेषण करने का काम कि जो हमने किया है क्या वो सही किया है, है ना, तो उसका हम क्या कर देते हैं, फिर एनालिसिस कर लेते हैं। एनालिसिस करके फिर उसको क्या करते हैं हम, उसको हम करते हैं ट्रांसफोर्ड। क्या करते हैं, ट्रांसफोर्ड, मतलब उसको हम रूपांतरित करने का कार्य करते हैं। अब कॉलन क्लासिफिकेशन से कर रहे हैं तो कॉलन क्लासिफिकेशन से करने के बाद इसका क्या कर देते हैं, रूपांतरण कर देते हैं। जो भी हमारे पास टाइटल है उसको एक तरीके से सेट रख देते हैं कि भाई इस इस तरीके से, जैसे मान लीजिए गोदान, मुंशी प्रेमचंद और एक अपना कौन सा हो गया, एक अपना हो गया हिंदी उपन्यास। तीन टाइटल निकल कर आए तो तीनों का ट्रांसफॉर्म कर देते हैं, उसका रूपांतरित करने का कार्य कर देते हैं। अब एक बार मेरे साथ याद करने की कोशिश आप लोग करना, row title, full title, full title, kernel title, analysis title और ट्रांसफॉर्म टाइटल। देखो सुनो, चार जो है जीरो से लेके अपना कितने तक, चार तक, तो इनको एक बार याद करने की कोशिश करो। Row title, full title, kernel title. पहला कौन सा था, कच्चा वाला रो, फिर उसके बाद में उसको फुल किया, फिर उसके कर्नल शब्दों को, तो row title, full title, kernel title, analysis title और फिर ट्रांसफोर्म टाइटल। तो ये जो चार हैं, चारों के चारों किसमें आते हैं, वैचारिक में आते हैं। अब आप लोगों से प्रश्न ऐसे भी पूछ लिया जाएगा कि कर्नल टाइटल है निम्न में से किस स्तर पर आता है, तो वैचारिक स्तर या शाब्दिक स्तर या अंकन स्तर या इनमें से कोई नहीं। ऐसे आपसे अगर प्रश्न पूछ लिया जाएगा तो, तो आपको आंसर क्या देना होगा, अगर कर्नल का आ जाएगा तो उसमें आंसर देना होगा कि भाई वैचारिक के लिए यहाँ पर पूछा गया है। तो यहाँ पर ये याद रखना है कि जीरो से लेके चार तक के जो है ये आइडिया प्लेन में आते हैं, ये वैचारिक स्तर में आते हैं। क्लियर है? तीन स्तर बताए थे, वैचारिक स्तर, शाब्दिक स्तर और अंकन स्तर। आइडिया प्लेन, वर्बल प्लेन और नोटेशन प्लेन, तीनों की तीनों स्तरों को, नौ स्टेपों को इन तीनों स्तरों में बांट रखा है।
जिसमें ज़ीरो से चार में से अगर कोई सा भी उठा के पूछ लिया जाए तब आप समझ जाना कि वैचारिक। याद कैसे करना है? Raw title, full title, kernel title, analysis title और ट्रांसफोर्म टाइटल। सबसे पहले रो, फिर फुल किया, फिर कर्नल उसके लिखे, फिर उसका क्या किया, एनालिसिस किया, फिर उसको ट्रांसफ़र कर दिया। तो कहने का मतलब ये आपके चारों के चारों आपको याद हो गए होंगे। एक बार फिर से मैं आपको दोहरा देता हूं, आप खुद मन में भी दोहराने की कोशिश करना ताकि आप लोगों के समझ में बहुत अच्छे से आ जाए। Raw title, full title, kernel title, analysis title और ट्रांसफॉर्म टाइटल। तो ऐसे करके ये कुल तो पांच हैं लेकिन जीरो से चार हैं, याद रखना। स्टेप हमेशा जीरो से चार ही स्टार्ट होंगे, जीरो से ही स्टार्ट होगा, ठीक है। तो इसलिए आप कई बार ये गलती ना कर दें कि ये स्टेप कितने हैं, आठ हैं। भाई आठ नहीं है, ये कुल स्टेप कितने हैं, नौ स्टेप हैं, जीरो से स्टार्ट है, ठीक है। ये गलती कई बार एग्जामों में कई लोग कर चुके हैं, इसलिए मैं इस पर ज्यादा फोकस कर रहा हूँ। क्लियर है ना। अब बात करते हैं किसकी, अगला जो आता है वो सिर्फ और सिर्फ शाब्दिक जो वर्बल टाइटल है उसमें एक ही आता है शाब्दिक में, जिसमें बात करते हैं हम किसकी, टाइटल इन स्टैंडर्ड टर्म। कौन सा टर्म, स्टैंडर्ड टर्म। अब स्टैंडर्ड टर्म क्या होता है, मानक पदों में आख्या। मानक पदों में आख्या का मतलब यही होता है कि हमारे पास जो टाइटल हमारे पास बनकर आ गया है उसकी जो कॉलन क्लासिफिकेशन में स्टैंडर्ड टर्म दे रखी है उन टर्मों को यहां पर लिख देना है, ठीक है। कॉलन क्लासिफिकेशन में जैसे मान लीजिए गोदान का क्या नंबर दे रखा है, हिंदी उपन्यास का क्या दे रखा है, तो ऐसे करके जो उसके स्टैंडर्ड टर्म है जो कॉलन क्लासिफिकेशन में हमें दे रखे हैं वो यहाँ पे हमको लिखना है। तो स्टैंडर्ड टर्म, स्टैंडर्ड टर्म हो गया। उसके बाद में फिर आती है छठवें और सातवें की कहानी, जो किसमें आता है, यहां पर आता है नोटेशन में, मतलब अंकन में। किसमें, अंकन में। तो देखो टाइटल इन फोकल नंबर। अब टाइटल इन फोकल नंबर का क्या मतलब होता है कि टाइटल इन फोकल नंबर, तो फोकल नंबर जो होते हैं उसके यहां पर संकेंद्रीय संख्या युक्त आख्या, मतलब उसके जो फोकल नंबर है उनको हम क्या कर देते हैं, लिखने का काम यहाँ पे कर देते हैं। फिर अगला आता है title in synthesis focal number, मतलब उसका जो प्रॉपर और उसका मेन जो टाइटल है उसको हम लोग लिख देते हैं। पीएमईएसटी में बांटते हैं, पीएमईएसटी में बांटने के बाद पीएमईएसटी का फिर जो पीएमईएसटी का जो क्रम है उस क्रम से जमाते हैं, और जमाने के बाद उसके बाद हम उसका जो लास्ट में क्या करते हैं, लास्ट में उसका जो सिंथेसिस फोकल नंबर है उसको हम लिख देते हैं, और फिर लिखने के बाद सबसे लास्ट में वेरिफिकेशन कर देते हैं। मैं समझ रहा हूँ कि आपको एक बार में ये चीज़ समझ में थोड़ी सी कठिन लग रही होगी, लेकिन मैं कह रहा हूं अगर आपको कठिन भी लग रही होगी तो अब आप जब उदाहरण समझोगे, आगे हम उदाहरण लेके आप लोगों के सामने बात करेंगे, तब आप लोगों को समझ में एक एक चीज आ जाएगी। तो आप लोग ये ना सोचें कि सर इनके बारे में हम लोग लिख नहीं पाए हैं, तो ये जो है साथ में हम उदाहरणों के साथ में लिखाते चलेंगे और आपको लिखना चलना है। यहाँ तक का जो है सारा आप एक बार उतार लीजिए, ठीक है। यहाँ तक का एक बार सारा आप लोग उतार लीजिए ताकि हम आगे इसमें उदाहरण को लेके समझेंगे और उदाहरण से आपके एकदम परफेक्ट समझ में आ जाएगा, ठीक है। क्योंकि देखो प्रैक्टिकल जो चीजें होती हैं हमेशा उदाहरण से समझाई जाती हैं।
चलिए <clears throat> आप लोगों ने ये लिख लिया होगा। अब इसको हम समझेंगे आगे उदाहरण से। एग्जाम्पल लेके आए हैं आपके लिए। तो एग्जाम्पल जो है, सबसे पहला एग्जाम्पल हम लोग आपका यहाँ पर सबसे पहले स्टेप जीरो से चलेंगे। तो स्टेप जीरो है जो कौन सा था, रॉ टाइटल था, ठीक है। स्टेप जीरो जो था वो कौन सा था, रॉ टाइटल था। तो रॉ टाइटल के बारे में हम सबसे पहले देखेंगे कि हमारे पास एक टाइटल दिया हुआ है, ठीक है, a study of temperament of women, ठीक है। किसके ऊपर हम कर रहे हैं स्टडी, एक टेम्परामेंट वुमेन पे यहाँ पे स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया इसका रो टाइटल। मैंने आपको बताया था कि जो, जो आख्या पुस्तक के ऊपर लिखी होती है, जो आख्या पुस्तक के ऊपर लिखी होती है उसी को क्या कहते हैं, उसी को रो टाइटल कहा जाता है। उसी को क्या कहा जाता है, रो टाइटल कहा जाता है। ये आप लोग लिख लीजिए। अब देखो उदाहरण से समझने की कोशिश करेंगे। ये उदाहरण हमने लिया है और इस उदाहरण का पूरा पोस्टमार्टम हम आप लोगों के सामने कर देंगे, तब आपको एक एक चीज, एक एक स्टेप आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा। मैंने आपको सबसे पहले बताया था कि सबसे पहले नौ स्टेप बताए थे। नौ स्टेपों को तीन स्तरों में बांट रखा है, जिसमें अपना आइडिया प्लेन है, जिसमें वर्बल प्लेन है, जिसमें नोटेशन प्लेन है। तीनों के तीनों स्टेपों को एक बार उदाहरण देख, इसको लिख लीजिए साथ में यहाँ पे ना। तीनों के तीनों को मैंने आपको समझाया था और तीनों को समझाने के साथ साथ मैंने आप लोगों को बताया था कि एक उदाहरण से मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश करूँगा और आप लोगों को उदाहरण से एकदम अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। स्टेप जीरो जो रो टाइटल कहा जाता है, a study of the temperament of women, ये उदाहरण लिया है। एक किताब आई है लाइब्रेरी में, आप तो ये सोच के चलिए कि हम एक लाइब्रेरियन हैं और लाइब्रेरियन हम बैठे हैं और हमारे पास एक किताब आई है, उस किताब का हमने एक्सेशन नंबर, एक्सेशन रजिस्टर जो है उसमें उसको हमने एंट्री कर लिया है। उसके बाद में हमको क्लासिफिकेशन करना है और क्लासिफिकेशन करने के लिए हमें नौ चरणों में होके गुजरना है, ठीक है। नौ स्टेपों में होके गुजरना है, जिसका पहला स्टेप क्या है, जिसका पहला स्टेप है कि जो टाइटल किताब पे लिख रहा है उसका रो टाइटल कहलाएगा। क्लियर हो गया होगा यहाँ तक। अब चलते हैं दूसरे में।
देखो स्टेप नंबर वन, ठीक है, स्टेप नंबर वन में चलते हैं कि इसको फुल कर लेते हैं हम। क्या कर लेते हैं हम? फुल कर लेते हैं। अब देखो फुल करेंगे तो देखो ये चीज पुस्तक के अंदर लिखी होती है, आप लोग ये ना सोच लें कि सर ने ये चीज मन से लिख दी है। उदाहरण में ऐसा ना सोचें कि ये चीज मन से लिखी गई है, मन से नहीं लिखी गई है। आप लोग जब किताब देखते हैं तो किताब के अंदर आपको पता चल जाता है कि ये किताब किससे संबंधित है, तो वो चीज यहाँ पर दी गई है। तो देखो in psychology a study of the temperament of women, तो ये जो इन साइकोलॉजी है, इस इन साइकोलॉजी को उस किताब के अंदर से देखा और देखने के बाद इसको इसमें जोड़ा और जोड़ने के बाद ये जो हो गया कैसा हो गया, फुल हो गया टाइटल। क्या हो गया टाइटल? फुल हो गया। पहले कितना था? A study of the temperament of women, a study of the temperament of women में क्या जोड़ दिया? इन साइकोलॉजी जोड़ दिया। क्या जोड़ दिया? इन साइकोलॉजी जोड़ दिया। और ये इन साइकोलॉजी शब्द हमें कहाँ मिला? ये इन साइकोलॉजी शब्द हमें मिला उस किताब के अंदर ही। उस किताब का टाइटल है, टाइटल के भीतर जो उसमें कुछ एंट्रियां होती हैं, आप देखना कभी कोई किताब खोल के, तो उसमें से हमने ये लिया है। तो इस स्टेप को क्या कर दिया, ये हमने क्या कर दिया, फुल कर दिया इसको जोड़ के। तो इसमें क्या कहा गया है कि इस चरण में मूल वर्ग का प्रतीक पद साइकोलॉजी, क्या जोड़ा? साइकोलॉजी जोड़कर आख्या को पूर्ण बना लिया गया है। ठीक है, क्लियर हो गया। पहला टाइटल रो टाइटल जो डायरेक्ट लिखा था, दूसरा इसमें इन साइकोलॉजी को जोड़ के, मतलब इसको इसमें किसी और जो चीज है उसको जोड़ के, जैसे मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले गोदान, क्या बताया था? सबसे पहले क्या बताया था? गोदान को बताया था, और गोदान में हमने क्या जोड़ दिया? मुंशी प्रेमचंद का, मुंशी प्रेमचंद का हिंदी उपन्यास, मुंशी प्रेमचंद का हिंदी उपन्यास, ऐसे जोड़ा था ना उदाहरण जब मैंने आपको पहले बताया था। लेकिन यहाँ पे हम उदाहरण लेके चल रहे हैं study of the temperament of women, जिसमें हमने इन साइकोलॉजी को जोड़ दिया है। दो स्टेप आपके बिल्कुल क्लियरली समझ में आ गए होंगे, इनमें कुछ है भी नहीं है ऐसा, सिर्फ रो टाइटल लिखा और रो टाइटल में फिर एक चीज को जोड़ के उसको फुल कर दिया है। ठीक है, अब फुल करने के बाद अगले स्टेप पे चलते हैं, जिसमें हमने यहाँ पर शब्द यूज लिया है जिसको बोलते हैं कर्नल टाइटल। कौन सा शब्द यूज लिया है? Kernel title. अब कर्नल टाइटल क्या होता है? कर्नल टाइटल में मैंने आप लोगों को बताया था कि आपका यदि मान लीजिए इन है, ए स्टडी है, ऑफ है, दा है। देखो ये उदाहरण था, इस उदाहरण में देखो इन आ गया, ए आ गया, ऑफ और दा आ गया, और ये फिर ऑफ आ गया। तो इनको क्या कर देते हैं, इनको हटा देते हैं। क्या कर देते हैं, इनको हटा देंगे अपन। क्यों? क्योंकि इनका कोई वहां पर अर्थ नहीं होता है जब हम कॉल नंबर बनाते हैं तब। हमको सिर्फ वहां पे चाहिए सीधा मसाला, और मसाला क्या है, डायरेक्ट जो है आ, उस किताब का नाम। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर कर्नल टाइटल में आके हम लोगों ने क्या किया, कर्नल टाइटल में आके हम लोगों ने ये जो एन ए स्टडी ऑफ और दी, इसको क्या कर दिया, हटा दिया और सिर्फ हमने साइकोलॉजी, टेम्परेमेंट और वुमेन शब्द को ले लिया। तो ये बात हो गई किसकी, कर्नल टाइटल की। तो कर्नल टाइटल का यहाँ पर सीधा सीधा अर्थ क्या रहा कि आख्या से अनावश्यक शब्दों को, आख्या से अनावश्यक शब्दों को हटा दिया गया है। किसको? अनावश्यक शब्दों को, इनको, ए स्टडी को, ऑफ को, दा को हटा दिया गया है क्योंकि ये किसी विषय वस्तु को व्यक्त नहीं करते, इनसे कोई सब्जेक्ट का लेना देना नहीं होता और ना ही इनके कोई नंबर बनते। तो इसलिए हमने क्या किया, हम लोगों ने इन सारे शब्दों को क्या कर दिया, हटा दिया। इन सारे की सारे जो शब्द हैं, इन सारे की सारे शब्दों को हटा दिया और हमारे पास क्या रह गया, ये सिर्फ कर्नल टाइटल हमारे पास रह गया। ठीक है, कर्नल टाइटल कौन सा है, साइकोलॉजी, टेम्परेमेंट और अपना कौन सा, वुमेन। ये क्या रह गया, सिर्फ और सिर्फ इसका कर्नल टाइटल रह गया। क्लियर है यहां तक? अब आगे का स्टेप जब हम बढ़ते हैं तो इस स्टेप में आप देखिए एनालिसिस क्या होगा। अब करेंगे हम एनालिसिस। ठीक है, वो टाइटल हमारे पास आ गया और आने के बाद हम लोग अब क्या करेंगे, एनालिसिस करने का काम करेंगे। एनालिसिस क्या कैसे करेंगे, तो देखो एनालिसिस करेंगे हम किसको लेके कि भाई ये इसमें कौन सी तो मेन क्लास है, कौन सा यहाँ पर पर्सनालिटी है, कौन सा इसमें आवर्तन है, कौन सा इसमें स्तर है, है ना, कौन सी इसमें PMEST, personality matter energy space time क्या है, मतलब तो उन सब चीजों का सिर्फ आकलन करने का काम करेंगे। किसमें, एनालिसिस में। मतलब इन सब चीजों का क्या करेंगे, एनालिसिस करने का काम हम लोग करेंगे। जिसमें देखो, जिसमें सबसे पहले यहां पर बताया गया है साइकोलॉजी। तो साइकोलॉजी तो हमारी क्या हो गई, साइकोलॉजी हो गई हमारी बेसिक क्लास, जिसको हम क्या बोलते हैं, मेन क्लास बोलते हैं। आप लोगों ने खूब अच्छे से सुना होगा, साइकोलॉजी अपने आप में क्या है, एक सब्जेक्ट है और यहाँ पर जो कॉलन क्लासिफिकेशन होती है उस कॉलन क्लासिफिकेशन में यहाँ पर साइकोलॉजी को क्या है, मेन क्लास बताया है। क्या बताया है, मेन क्लास बताया है। ठीक है, तो मेन क्लास हो गई, मतलब बेसिक क्लास हो गई क्या, साइकोलॉजी। तो ये यहाँ पर एनालिसिस सिर्फ हमको अभी एक बार को एनालिसिस करना है। क्या करना है, सिर्फ हमको एक बार एनालिसिस करना है कि ये क्या है। तो हम लोगों ने देखा कि भाई साइकोलॉजी अपने आप में सब्जेक्ट है, तो वो कॉलन क्लासिफिकेशन के अनुसार ये क्या हो गई, ये अपने आप में एक विषय हो गई, एक मेन क्लास हो गई। तो इसको हमने क्या बता दिया, कोष्टक में लिख दिया कि भाई ये एक बेसिक क्लास है, मेन क्लास है। क्लियर है यहाँ तक? फिर दूसरा शब्द हमारे पास आया था, दूसरा शब्द आया था हमारे पास टेम्परेमेंट। क्या आया था, टेम्परेमेंट आया था, जिसमें ये एनर्जी में आता है। किसमें आता है, एनर्जी में आता है और एनर्जी में भी टू पी में आता है। ठीक है, अब ये जो है ये कॉलन क्लासिफिकेशन में हम लोग पढ़ेंगे। पता कैसे चला कि एनर्जी में आता है, तो देखो एक हमारे यहाँ कॉलन क्लासिफिकेशन में P M E S T, पीएमईएसटी चलता है, जिसमें पर्सनालिटी, मैटर, एनर्जी, स्पेस और टाइम, इनके अकॉर्डिंग इनको देखा जाता है। कैसे देखा जाता है कि जैसे मान लीजिए हमारे पास कोई समय दे रखा है तो उसको हम क्या कहेंगे, यहाँ पर टी कहेंगे, समय। दूसरा, हमें अगर स्पेस दे रखा है, कोई भी जगह का नाम, स्थान का नाम, है ना, इस तरीके की अगर कोई जगह का नाम दे रखा है तो हम उसको स्पेस देंगे। तीसरा, हम किसी कार्य को कर रहे हैं, कार्य को करने में कोई एनर्जी लग रही है तो वो क्या होगा, वो होगा अपना क्या, यहाँ पर एनर्जी होगा। तो यहाँ पर ये जो है एनर्जी है जिसको हम टेम्परेमेंट कहते हैं। ऐसे ही यहाँ पर एक एम होता है जिसको मैटर बोलते हैं। मैटर का मतलब कोई वस्तु होती है। वस्तु का मतलब जैसे किताब है, बोतल है, कैमरा है, एलईडी है, जो भी है, मतलब ये सारी चीजें क्या है, वस्तु है। यदि वस्तु का नाम आता तो वो किसमें जाता, मैटर में जाता। और बची कुची चीज जो होती है वो क्या रहती है, पर्सनैलिटी रहती है। पर्सनैलिटी जिसको डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने रेस्क्यू मेथड भी कहा था। आ, क्या कहा था, रेस्क्यू मेथड नाम से भी इसको कहा था। क्यों? क्योंकि जो बचता है अवशेष, इसको क्या कहेंगे, अवशेष कहेंगे। जो बचता है वो किसमें जाता है, पर्सनैलिटी में जाता है। डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने तो ये भी कहा था कि सबसे सरल जो है, सबसे सरल किसी चीज को देखना होता है तो वो टाइम होता है, और सबसे कठिन अगर कोई चीज हमें मिलती है तो वो पर्सनैलिटी मिलती है। ठीक है, और इनके भी अलग-अलग चिन्ह बताए गए हैं। ठीक है, इनके भी अलग-अलग चिन्ह बताए गए हैं, जिसमें यहाँ पर इसके लिए इन्वर्टेड कोमा, यहाँ पर इसके लिए क्या डॉट, और इसके लिए कॉलन, इसके लिए सेमी कॉलन और इसके लिए कोमा, ऐसे करके यहाँ पर बताया गया है इनके चिन्हों को। तो ये चीज जो है हम कॉलन क्लासिफिकेशन में डिटेल से पढ़ेंगे, याद रखना। आगे आप ये लोग, आप लोग ये ना सोचें कि ये क्या हो रहा है, क्या चल रहा है, इसको हम कैसे समझें। तो ये सारी चीजें जो है कॉलन क्लासिफिकेशन की विशेषता, जो अगली क्लास हमारी अब स्टार्ट होने वाली होगी, है ना, कॉलन क्लासिफिकेशन पर हम पहुँच जाएँगे जब हम इनकी विशेषताओं को पढ़ेंगे, तब हम पीएमईएसटी के बारे में और अपने आवर्तन स्तर के बारे में और अपनी कैसी मेन क्लास होती है, कैसे इन पीएमईएसटीओ में क्या-क्या होता है, ये सारी डिटेल जो है उसमें हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, उसमें हम लोग पढ़ेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी में देखो, प्रत्येक मूल पद के साथ, क्या, प्रत्येक मूल पद के साथ इसके तत्संबंधी मूलभूत श्रेणी का प्रतीक दीर्घ कोष्टक में जोड़ दिया जाता है। थोड़ी ज्यादा हिंदी हो गई है, है ना, एक सेकंड, एक कॉल आ रहा है। हाँ जी, देखो, प्रत्येक मूल पद के साथ, प्रत्येक मूल पद के साथ तत्संबंधी मूलभूत श्रेणी का प्रतीक दीर्घ कोष्टक में जोड़ा जाता है। अब देखो ये जो है, जैसे मान लीजिए ये क्या थी, एक मेन क्लास थी, तो इस मेन क्लास को यहाँ लिख दिया कि भाई ये मेन क्लास है, ये एक बेसिक क्लास है, और इसको बड़े कोष्टक में हमने यहाँ पर लगा दिया। हमको पता चला कि भाई ये एनर्जी से संबंधित है और उसमें ये टू पी से संबंधित है, तो इन दोनों को हमने क्या किया, बड़े कोष्टक में लिख दिया। तीसरा आप लोग, अब आप लोग ये सोच रहे होंगे सर हमें कैसे पता चलेगा इन चीजों का और हम कैसे फिर इसमें से एग्जाम में से प्रश्न आएगा, तो आप लोगों को यहाँ डरने की कतई जरूरत नहीं है। ये सिर्फ आपको रूल समझने की जरूरत है। एग्जाम में आपसे रूल पूछा जाएगा, ना कि ये पूछा जाएगा कि भाई आप ये टाइटल बनाइए। ये टाइटल बनते हैं जब हम प्रैक्टिकल पढ़ते हैं, जब हम यूनिवर्सिटी के एग्जाम देते हैं, तब हमें को इन चीजों की जरूरत पड़ती है। ठीक है, अभी हम लोगों को सिर्फ ये रूल जानने हैं कि एक्चुअल में जो कर्नल, जो एनालिसिस टाइटल है, इस एनालिसिस टाइटल में हुआ क्या है। तो इसमें सिर्फ ये हुआ है कि जो हमारे पास मेन क्लास थी उस मेन क्लास का लिख दिया, जो हमारे पास एनर्जी थी उस एनर्जी को लिख दिया, और इन सब चीज़ों को हमने सिर्फ छांट लिया है कि ये ये चीज़ ये है और उसको बड़े कोष्टक में लिख दिया है। तो इसमें यही चीज़ लिखी गई है। तो आपका तीसरा जो स्टेप है वो एनालिसिस टाइटल, वो कंप्लीट होता है। क्लियर है? अगला स्टेप की ओर हम बढ़ते हैं। तो अगला स्टेप है हमारा ट्रांसफॉर्म टाइटल। ये थोड़ा क्लास जो है मैं लंबी कर दी, इतना लंबा कोई नहीं पढ़ाता है इसको। ठीक है, पी क्या है? पी होता है पर्सनैलिटी। ठीक है, पी होता है पर्सनैलिटी। अब हम आवर्तन और स्तर, मैं आपको फिर बता रहा हूं कि जब आवर्तन और स्तर हम लोग जब पढ़ेंगे तब हमारी ये चीजें क्लियर हो जाएंगी। अभी हमको सिर्फ इसके रूल जानने हैं कि कैसे ये नौ स्टेप जो हैं इनमें से हम टाइटल निकाल के लाते हैं। कॉलन क्लासिफिकेशन जस्ट इसके बाद अब स्टार्ट ही होने वाली है, उसमें हम कॉलन क्लासिफिकेशन के जितने भी वहां पर कह सकते हैं विशेषताएं उनको हम पढ़ लेंगे। स्टेप फोर जिसको हम बोलते हैं ट्रांसफॉर्म टाइटल। क्या बोलते हैं? Transform title. ये जो टाइटल है, इस टाइटल में क्या होगा? इस टाइटल में हम लोग इनका सबका क्रम जमा लेंगे। किसका? कि पहले क्या आएगा और बाद में क्या आएगा। तो सबसे पहले आप लोगों को पता ही है कि सबसे पहले क्या आती है। सबसे पहले आती है बेसिक क्लास, फिर आता है P M E S T, मतलब सबसे पहले अगर पर्सनालिटी है तो पर्सनालिटी आएगी, फिर यदि मैटर है तो मैटर आएगा, लेकिन यहाँ पे मैटर नहीं है, फिर आएगा अपना एनर्जी, और फिर आएगा आपका यहाँ पर कह सकते हैं कि स्पेस, फिर आएगा टाइम। तो सबसे पहले याद रखना है कि सबसे पहले हमेशा बेसिक क्लास आती है, और बेसिक क्लास जब आती है उसके बाद में फिर आती है अपनी पर्सनालिटी, फिर मैटर, फिर एनर्जी, फिर स्पेस, फिर टाइम। अब इसमें पर्सनालिटी दे रखी है तो one P one, one P one का मतलब होता है कि आवर्तन स्तर जब हम पढ़ते हैं तो आवर्तन स्तर में हम देखते हैं कि ये पहले का पहला राउंड है। आवर्तन और स्तर के तीन तीन चार चार राउंड होते हैं। वो हम, मैं कह रहा हूं कि पूरा प्रॉपर जब आप पढ़ोगे तो उसमें तब जाके ये चीज समझ में आएगी। ठीक है, अगर मैं यहां आवर्तन स्तर कराऊंगा तो आपका कम से कम चालीस मिनट का टॉपिक बन जाएगा वो। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि सेपरेट वहाँ पे ही स्पेशली यहाँ पे पढ़ेंगे उस चीज़ को। आप लोगों को ये याद रखना है सिर्फ़ कि भाई बेसिक क्लास है, सबसे पहले बेसिक क्लास या मेन क्लास को लिखते हैं, फिर P M E S T को इसी क्रम में लिखते हैं। पहले पी लिखते हैं, फिर एम, फिर ई, फिर एस, फिर टी, ऐसे लिखते हैं। तो वहाँ पर बेसिक क्लास दे रखी है, फिर उसको हम यहाँ पर इस क्रम में जमाते हैं, याद रखना। ट्रांसपोर्ट टाइटल का मतलब है क्रम में जमाना, तो क्रम में जमाते हैं किसके, basic class P M E S T के। तो यहाँ पर क्या लिखा गया है कि यहाँ पर अभिधारणाओं के अनुसार मूल वर्ग को पहला स्थान देकर अन्य मूलभूत श्रेणियों को मूर्तता का हास की अभिधारणाओं के अनुसार P M E S to क्रम अनुक्रम में व्यवस्थित कर लिया जाता है। ये लिख लीजिए। इसका मतलब है कि यहाँ पर अभिधारणाओं के अनुसार कि क्या अभिधारणा है कि सबसे पहले तो मूल वर्ग को लिखते हैं, मतलब बेसिक क्लास को लिखते हैं, मेन क्लास को लिखते हैं। मूल वर्ग का मतलब मेन क्लास है हिंदी में। मूल वर्ग को पहला स्थान देते हैं, याद रखना। सबसे पहले तो बेसिक क्लास मेन क्लास ही आएगी, तो मूल वर्ग को पहला स्थान देते हैं। अन्य मूलभूत श्रेणियों को, अन्य मूलभूत श्रेणी कौन कौन सी है, पीएमईएसटी। आप लोगों को पता होगा पीएमईएसटी, जिसको क्या करते हैं, मूर्तता का हास के क्रम में अनुसार इसको जमाने का काम करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मूर्तता का हास कैसे होता है कि सबसे पहले पी, फिर एम, फिर ई, फिर एस और फिर टी। यदि आपके मान लीजिए पी है तो पी को लिखते हैं, मैटर नहीं है तो नहीं लिखा, एनर्जी है तो एनर्जी को लिखा, स्पेस और टाइम नहीं है तो नहीं लिखा। तो कहने का मतलब इस क्रम में चलता है कि सबसे पहले क्या लिखा, सबसे पहले हमने लिखा मेन क्लास, फिर हमने क्या लिखा पर्सनैलिटी, मैटर, एनर्जी, स्पेस और टाइम। ये यहाँ पर पूरी कहानी बता दी गई है, ठीक है। अब आप लोग कंफ्यूज ना हो, आप लोग सिर्फ यहाँ पर ये समझने की कोशिश करें। मैं एक बार फिर से आप लोगों को वापस ले जाता हूँ। देखो सबसे पहले हमने क्या लिखा था, रॉ टाइटल लिखा था कि कच्चा जो टाइटल आता है वो उसको लिखते हैं। दूसरे नंबर पर हमने क्या लिखा था, दूसरे नंबर पर उसका जो कच्चा टाइटल था, जो रॉ टाइटल था, उसको फुल कर दिया, है ना, फुल कर दिया उसमें एनसाइक्लोजी जोड़ के। तीसरे स्टेप में क्या किया था, कर्नल कर्नल शब्द जो है उनको रखा, बाकी के जो बेकार के शब्द हैं, अनावश्यक शब्द जो है उनको क्या कर दिया, हटा दिया गया। फिर अगला क्या किया कि हमने इनका एनालिसिस कर लिया कि कौन सी चीज क्या थी उसमें। तो साइकोलॉजी बेसिक क्लास थी, टेम्परेमेंट अपना एनर्जी में टू पी था और अपना वुमेन जो है वन पी वन था। ऐसे करके उसका एनालिसिस कर लिया और एनालिसिस करने के बाद हमने क्या कर दिया, ट्रांसफॉर्म कर दिया। ट्रांसफॉर्म का मतलब सबसे पहले मेन क्लास को यहाँ पर लिखा, फिर पीएमईएसटी के क्रम में इसको पूरा की पूरा लिखा हम लोगों ने। फिर उसके बाद में टाइटल इन स्टैंडर्ड टर्म, फिर आता है कौन सा, title in standard term. Standard term का मतलब होता है कि क्या इसकी स्टैंडर्ड टर्म है, कोई ऐसा शब्द है जिसका एक हमने नॉर्मली नाम लिखा हो और नॉर्मली नाम लिखने के साथ उसका जो स्टैंडर्ड टर्म होता है वो टर्म हम लोगों ने नहीं लिखा। तो इसमें जो वुमेन शब्द है ना, वुमेन नाम का जो शब्द है वो वुमेन नाम का शब्द कॉलन क्लासिफिकेशन में कहीं पर नहीं लिख रखा। अब वुमेन नहीं लिख रखा तो उसका वुमेन का दूसरा शब्द क्या होगा, उसका होगा भाई फीमेल।
तो फीमेल का मतलब वुमेन, और फीमेल कौन होती है? फीमेल जो होती है, वुमेन कौन होती है? फीमेल होती है। वुमेन कौन होती है? फीमेल होती है। तो कॉलन क्लासिफिकेशन में वुमेन नाम से कुछ नहीं है, तो आपको फीमेल नाम से मिलेगा। तो इसमें यही लिखा गया है कि भाई स्टैंडर्ड कॉलन क्लासिफिकेशन में स्टैंडर्ड टर्म क्या चीज है। तो कॉलन क्लासिफिकेशन में जो स्टैंडर्ड टर्म है वो स्टैंडर्ड टर्म कौन सी है? वो स्टैंडर्ड टर्म ये यहाँ पर वुमेन के स्थान पर फीमेल है। तो ये चीज यहाँ पर लिखी गई है। तो वही चीज है, देखो साइकोलॉजी, तो साइकोलॉजी आपको डायरेक्ट मिल जाएगी बेसिक क्लास। तो यहाँ पर फीमेल लिख दिया हम लोगों ने, और फीमेल वन पी वन, और फिर टेम्परेमेंट जो एनर्जी में था, जो टू पी में था। तो यहाँ पर यही चीज है कि यहाँ वुमेन के स्थान पर कोलन क्लासिफिकेशन में उल्लेखित मानक पद पर फीमेल का प्रयोग किया जाता है। कहने का मतलब यही है कि जो कोलन क्लासिफिकेशन हमारी पद्धति है, उस पद्धति में क्या है, उस पद्धति में हम लोगों को क्या है कि जो वुमेन शब्द है वो नहीं मिला, तो हम लोगों ने उसका एक तरीके से स्टैंडर्ड टर्म यूज ले लिया जिसको बोलते हैं फीमेल, और फीमेल का यहाँ पर इसको ऐड कर दिया, और इसलिए हमने इसका नंबर इस तरीके से यहाँ पर फीमेल में जोड़ दिया गया है। तो ये टाइटल जो है स्टेप फाइव हमारा पूरा होता है। इसको भी आप जल्दी से लिख लीजिए। और स्टैंडर्ड फाइव का मतलब होता है कौन सा, आप लोगों ने आइडिया प्लान पढ़ा था जीरो से लेके चार तक का, और ये किसमें आता है, ये आपका कौन में आता है, आप लोगों ने देखा होगा एकमात्र है ये जो किसमें आता है, शाब्दिक में। किसमें आता है, शाब्दिक में आता है, ठीक है, शाब्दिक में आता है, वर्बल में आता है, ठीक है। ये आप लोगों ने बहुत अच्छे से देख लिया है। अब आगे हम पढ़ेंगे स्टेप नंबर सिक्स और उसके बाद में नोटेशन। नोटेशन के दो हैं, स्टेप नंबर सिक्स है, स्टेप नंबर सेवन है। उसके बाद में फाइनली हम पढ़ेंगे क्या, वेरिफिकेशन। तो ये यहाँ तक की कहानी क्लियर हो गई होगी आपके दिमाग में। और लास्ट में एक बार और इसको बता दूँगा मैं, ठीक है ना, लास्ट में एक बार और बता दूँगा ताकि एक भी डाउट आपके दिमाग में कतई नहीं रहे, ठीक है ना, एक भी डाउट आपके दिमाग में नहीं रहे, इसलिए। चलिए अब है टाइटल इन फोकल नंबर, ठीक है ना, title in focal number. Focal number, focal number का मतलब यही है कि जैसे हमारे कॉलन क्लासिफिकेशन में साइकोलॉजी को क्या कहा है, है ना, साइकोलॉजी को क्या कहा है, फीमेल को क्या कहा है, टेम्परेमेंट को क्या कहा है, मतलब क्या नंबर दिए, उन नंबरों को हम डायरेक्टली लिख लेंगे। किसके, मतलब उसके क्या कहलाएँगे ये, उसके ये कहलाएँगे फोकल नंबर। क्या कहलाएँगे ये, फोकल नंबर, ठीक है। फोकल नंबर कैसे, जैसे देखो ये जो है एस, तो एस क्या है, साइकोलॉजी। दूसरा है पचपन नंबर, तो पचपन नंबर किसके लिए दिया गया है, आप कॉलन क्लासिफिकेशन में कभी प्रैक्टिकल में देखेंगे तो पचपन नंबर दिया गया है किसके लिए, फीमेल के लिए। किसके लिए, फीमेल के लिए दिया गया है। फिर आप देखेंगे पिचहत्तर नंबर, पिचहत्तर नंबर देखेंगे कि आप टेम्परेमेंट के लिए दिया गया है।
तो कहने का मतलब जब आप कॉलन क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं और कॉलन क्लासिफिकेशन में यदि आपने प्रैक्टिकल किया होगा तो आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि कैसे हम वहाँ पर कॉलन क्लासिफिकेशन का उपयोग करके हम कॉल नंबर और क्लास नंबर बनाने का काम हम लोग करते हैं। तो उसमें क्या करते हैं हम सीधा सीधा क्या करते हैं, कॉल नंबर जो अपनी कॉलन जो है उसको उठाते हैं, कोई टाइटल मिलता है, टाइटल में हम कोई भी सब्जेक्ट का मिलता है, जैसे मान लीजिए आपको मान लीजिए मिलता है लाइब्रेरी साइंस का, तो आप उसको दो नंबर दे के चलते हैं, है ना। ऐसे करके आपको साइकोलॉजी का मिलता है, ऐसे ही करके आपको इन सारी सब्जेक्टों का जैसे जो भी नंबर मिलता है उस नंबर पर उसकी उस फैसेट फॉर्मूला पर जाते हैं और उसके अंदर जो भी इंस्ट्रक्शन दिए होते हैं उन सबका फॉलो करके हम लोग क्या करते हैं, नंबर बनाने का काम करते हैं। लेकिन मैं आपको फिर से कह रहा हूं कि जो लोग बिल्कुल नहीं जानते उन लोगों को सिर्फ यहाँ पर इसके रूल समझने हैं, प्रैक्टिकल आपको एक बार को नहीं समझना है। उदाहरण से मैं कोशिश कर रहा हूं कि आप लोगों को बहुत अच्छे से समझाऊं, आपको एक एक चीज एक एक डाउट क्लियर करवाऊं और उसी अकॉर्डिंग आप पूरा के पूरा यहाँ पर इसको पढ़ें, ठीक है। तो स्टेप सिक्स है, स्टेप सिक्स में फोकल नंबर इनके लिख देते हैं। किससे लिख देते हैं? कॉलन क्लासिफिकेशन से लिख देते हैं। कॉलन क्लासिफिकेशन में क्या होता है? कॉलन क्लासिफिकेशन में क्या दी गई है? मेन क्लास दी गई है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि मेन क्लास बेसिक क्लास कौन सी है, हमारी साइकोलॉजी है। तो साइकोलॉजी को नंबर वहां पर क्या दे रखा है? एस दे रखा है। क्या दे रखा है? एस दे रखा है, तो एस लिख दिया और ये क्या हो गई, हमारी बेसिक क्लास हो गई। फिर हमने देखा कि हमारे यहाँ पर वुमेन का नंबर नहीं दिया तो उसको हमने फीमेल कर दिया था इससे पहले वाले स्टेप में, तो फीमेल का नंबर कॉलन क्लासिफिकेशन में दे रखा है पचपन, ठीक है। कहाँ जाके देंगे अपन, यहाँ पर कॉलन साइकोलॉजी में जाके देखेंगे कि पचपन नंबर किसका है, फीमेल का है। फिर आप देखेंगे पचहत्तर नंबर और पचहत्तर नंबर आपको क्या किसका दे रखा है, टेम्परेमेंट का दे रखा है। तो ये आपको वहां पर करना है। तो इस यहाँ पर देखो, इस चरण में प्रत्येक मानक पद, इस चरण में प्रत्येक मानक पद के स्थान पर कॉलन क्लासिफिकेशन में जो उल्लेखित तत्संबंधी प्रतीक संख्या जो है, है ना, मतलब सीसी में जो प्रतीक संख्या है उसको रख दिया जाता है और मूलभूत श्रेणियों से संबंधित प्रतीकों को, मूलभूत मूलभूत श्रेणी कौन सी थी हमारी, पीएमईएसटी, कौन सी थी, पीएमईएसटी, फाइव फंडामेंटल, है ना। मूलभूत श्रेणियां जो थी उनको प्रतीकों को दीर्घ कोष्टक में, मतलब बड़े कोष्टक में यथावत रख दिया जाता है, ठीक है ना। देखो एक बार फिर से समझने की कोशिश करो, स्टेप नंबर छह पढ़ रहे हैं, स्टेप नंबर छह और स्टेप नंबर सात जो है अंकन को लेके काम आ गया है, अंकन यहाँ पर स्टार्ट हो गया है। तो कहने का मतलब यही है कि स्टेप नंबर जो छह है, in title in focal number इसका नाम है। क्लियर है, टाइटल इन फोकल नंबर। अब फोकल नंबर क्या होते हैं कि जो कॉलन क्लासिफिकेशन में जिस टाइटल का नंबर दे रखा है उसको फोकल नंबर कहते हैं। तो जैसे भाई साइकोलॉजी है तो साइकोलॉजी को क्या दे रखा है, साइकोलॉजी को यहाँ पर अपन ने एस दे रखा है और उसके बगल में लिख दिया कि ये बेसिक क्लास है बड़े कोष्टक में। फिर उसके बाद में हमने देखा कि फीमेल है तो फीमेल को हमने यहाँ पर पचपन नंबर दे रखा है, बड़े कोष्टक में उसका वही चीज लिख दी। फिर उसके बाद में टेम्परेमेंट है तो पचहत्तर नंबर दे रखा है, जो हमने एनर्जी के टू पी से ली थी तो उनको भी हमने यहाँ पर प्रदर्शित कर दिया। सिर्फ इतना करना है इसमें, ठीक है। तो उसका वो फोकल नंबर, ये जो नंबर है ये इसके फोकल नंबर आ गए। क्लियर है यहाँ तक? तो ये इसका छठवें नंबर का जो स्टेप है वो क्लियर हो जाता है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम सातवें नंबर के स्टेप पे। तो सातवां नंबर का जो स्टेप है, इस स्टेप में कुछ नहीं करना है। इसमें क्या करना है अपन को, जो सिंथेसिस फोकल नंबर है सिर्फ उनको ही लिखना है। उसमें हम लोग लिख रहे थे ना, ये बेसिक क्लास है, ये एनर्जी है, ये भाई पी वन है, है ना, ये भाई टू पी है, इन सबको लिख रहे थे ना। इन सबको क्या कर देते हैं, इन शब्द को हम क्या कर देते हैं, हटा देते हैं और इसका जो सिंथेसिस जो है, है ना, ओनली फॉर सिंथेसिस जो है उसी का फोकल नंबर लिखते हैं। तो ये देखो, ये लिख दिया ना एस फाइव फाइव और सेवन फाइव, तो इसका सिर्फ और सिर्फ ये हम लोग लिख देते हैं। तो यहाँ पर क्या कहा गया है कि यहाँ मूलभूत श्रेणियों को सूचित करने वाले संक्षिप्त प्रतीकों को कोष्टक सहित हटा दिया जाएगा, कोष्टक सहित हटा दिया गया है, ये काम यहाँ पर किया गया है। तथा आवश्यकता अनुसार प्रत्येक प्रतीक संख्या के पूर्व तत्संबंधी मूलभूत संकेत चिन्हों को क्या कर देते हैं, जोड़ देते हैं। तो ये देखो दो काम इसमें किए हैं। एक तो क्या किया है, एक तो हम लोगों ने किया है क्या कि इसका जो कोष्टक सहित जो अपना इसमें जो बता रखा था कि ये बेसिक क्लास है, ये एनर्जी है, उनको हटा दिया। दूसरा क्या था, दूसरा हम लोगों ने यहाँ पर देखा कि इसमें मूलभूत संकेत चिन्ह जो है, जैसे मान लीजिए मैंने आपको बताया था कि भाई पी का क्या होता है, पी का कॉमा होता है, है ना, एम का क्या होता है, P M E S T, तो एम का क्या होता है, मैटर, मैटर का क्या होता है, सेमी कॉलन होता है। फिर उसके बाद में एनर्जी, एनर्जी का क्या होता है, कॉलन होता है। फिर उसके बाद में स्पेस, स्पेस का क्या होता है, डॉट होता है। और उसके बाद में टाइम जो इन्वर्टेड कॉमा उसका होता है। उन चिन्हों को हम उसी अकॉर्डिंग यहाँ पर सेट कर देते हैं। तो यहाँ पर ये जो है ये टाइटल हमारा बनकर और निकल कर आता है। तो इसमें दो काम किए हैं, सिंथेसिस्ट जो फोकल नंबर है इसमें दो काम किए हैं। पहला काम तो ये किया है कि कोष्टक सहित उन शब्द को हटा दिया गया, हटाया कि नहीं हटाया, देखो हटा दिया। दूसरा काम किया है कि मूलभूत संकेतक चिन्ह जो है उनको हम लोग जोड़ देते हैं। मैं फिर से आप लोगों को वही बात बताने जा रहा हूं कि जैसे कॉलन क्लासिफिकेशन मान लीजिए आप लोगों ने कभी नहीं पढ़ी, लेकिन फिर भी आपको याद क्या करना है, आपको सिर्फ ये याद करना है इसके रूल कि इस स्टेप में एक्चुअल में हुआ क्या था, और वो मैं आपको एकदम क्लियरली समझाने की कोशिश कर रहा हूं और आपके समझ में बहुत अच्छे से आ रहा होगा, क्योंकि ये क्लास इतनी लंबी नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन थोड़ा सा प्रैक्टिकल था तो मुझे लगा कि ये थोड़ा सा आपको बहुत अच्छे से आपका एकदम डाउट जो है क्लियर हो जाए, इसलिए मैं आपको थोड़ा ज़्यादा समय लेके इसको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। अगला है कौन सा स्टेप, ये सात स्टेप हो गए और अगला स्टेप कौन सा होता है? अगला स्टेप हमारा रहता है कि जितना कुछ हमने किया है क्या ये सही है, है ना, क्या ये सही है, मतलब उसका क्या किया हमने, सत्यापन किया। क्या किया? सत्यापन किया, मतलब उसके सही गलत की पहचान करी। और ये जो स्टेप है, ये स्टेप कौन सा होगा? आठवां स्टेप है। सबसे पहले जीरो से लेके सात तक के ही स्टेप थे, ये स्टेप बाद में जोड़ा गया कि भाई सत्यापन के लिए एक स्टेप जोड़ा जाएगा, तो ये स्टेप बाद में जोड़ा गया था, ठीक है। तो ये हमारा प्रायोगिक वर्गीकरण के सोपानों को लेके यहाँ पर आपसे मैंने चर्चा की और ये जो टॉपिक है, ये टॉपिक मैंने बहुत अच्छे से आप लोगों को समझाने की कोशिश की। तो पूरा की पूरा जो टॉपिक है एक बार मैं फिर से आप लोगों के लिए रिवाइज करूंगा, क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि आप लोगों को रिवाइज करवाने की एक बार जरूरत पड़ेगी, तो मैं उदाहरण से ही आपको रिवाइज करवाऊंगा, फिर आपको एक बार मैं पूरा प्रॉपर बताने की कोशिश करूंगा। देखो सिर्फ दो मिनट का समय दे दो कि देखो टाइटल जो है हम उदाहरण लेके यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले हमने देखा कि हमारे पास नौ सोपान है, जिसमें सबसे पहला सोपान कौन सा है, स्टेप जीरो। स्टेप जीरो जो है, तो स्टेप जीरो में क्या हुआ था, सिर्फ हमने जो हमारे पास रो टाइटल हमारे पास किताब के पास था, सिर्फ और सिर्फ हमने वो लिख दिया, पहला काम। दूसरा काम क्या था, शॉर्ट शॉर्ट में सुनने की कोशिश करना। दूसरा काम क्या था कि जो हमारे पास रो टाइटल था उसको हमने साइकोलॉजी जोड़ के इसको फुल कर दिया। अब फुल करने के बाद तीसरा काम क्या था कि इस टाइटल में जो भी in a study of the, ये जो जितने भी जो फालतू के शब्द थे सारे के सारे शब्द जो है हमने हटा दिए। चौथा काम क्या था, ये जो था इसमें हमने ये प्रदर्शित कर दिया कि ये चीज क्या है, ये बेसिक क्लास है, मेन क्लास है, ये क्या है, ये एनर्जी में आएगा, ये क्या है, वुमेन ए यहाँ पर वन बी वन में आ जाएगा। तो ऐसे करके हमने ये इसका जो है एक तरीके से एनालिसिस करके कोलन क्लासिफिकेशन से हमने यहाँ देख लिया कि कौन सी चीज क्या है। क्लियर है। अगला स्टेप में हम जब बढ़े आगे तो हमने देखा कि जो वुमेन शब्द है वो तो कोलन क्लासिफिकेशन में है ही नहीं, है ना। वुमेन जो शब्द है वो तो कोलन क्लासिफिकेशन में है ही नहीं। तो हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पर जो देखो psychology, psychology basic class, women ये, और फिर ये, फिर इनका क्या कर दिया हमने, क्रम जमा दिया, क्रम से इन लोगों को जमा दिया कि पहले क्या आएगा फिर क्या आएगा। तो इनका पहले पहले मेन क्लास आती है, फिर पीएमईएसटी के क्रम से हम इसको जमा देते हैं, ठीक है। ये जमा दिया मूर्तता, जिसको मूर्तता हास के क्रम में इसको जमा दिया। फिर आएगा स्टैंडर्ड टर्म कि भाई इसकी स्टैंडर्ड टर्म क्या रहेगी। कोलन क्लासिफिकेशन में वुमेन नाम की कोई नाम नहीं होता, इसलिए इसकी स्टैंडर्ड टर्म क्या रहती है, फीमेल रहती है। तो इसमें ऐसा ये जरूरी नहीं है कि ये वुमेन आया और फीमेल आया है, ऐसा कोई भी शब्द आ सकता है जो कोलन क्लासिफिकेशन में नहीं यहाँ पर टाइटल में दिया गया नाम कॉलन क्लासिफिकेशन में नहीं होगा, लेकिन उसके सिमिलर का नाम जो होगा वो कॉलन क्लासिफिकेशन में होगा, तो उसका वो स्टैंडर्ड टर्म होगा। तो ये ऐसे करके इसको लिख देते हैं। पाँचवें नंबर का हो गया। फिर आगा स्टेप नंबर छह, जिसमें हमने क्या किया, जो फोकल नंबर थे, ये जो फोकल नंबर थे, इन फोकल नंबरों को क्या कर दिया, यहाँ पर जो फोकल नंबर थे उन फोकल नंबरों को यहाँ पर हमने लिख दिया। और फिर उसके बाद में ये जितने भी यहाँ पर सिंथेसिस इसका कर दिया है ना, सिंथेसिस इसका कर दिया, जिसमें सारे जो चीज हमने कोष्टकों में लिखी थी वो हटा दी और यहाँ पर जो मूलभूत चिन्ह थे उनको सबको जोड़ दिया। तो ऐसे करके लास्ट में हम लोगों ने क्या कर दिया, इसका वेरिफिकेशन कर दिया। अब आप लोगों के मैं आशा ऐसी करता हूं कि आपके एकदम से पूरा अच्छे से समझ में आ गया होगा। ठीक है साथियों, तो ये जो है हमारा प्रायोगिक वर्गीकरण के नौ सोपान जो तीन भागों में बांट रखे हैं, जीरो से लेके आठ तक चलते हैं। आठवें नंबर का वेरिफिकेशन है और अपना जीरो से लेके चार तक का जो है वो कौन सा था, वो आइडिया था। और उसके बाद में पांचवें नंबर का जो था वो कौन सा था, वो आपका था शाब्दिक। और अगला जो था वो कौन सा था, छठवें और सातवें नंबर का वो थे नोटेशन से संबंधित, और आठवें नंबर का वेरिफिकेशन का होता ही है। तो आप लोगों के एकदम से क्लियरली हो गया होगा, ये चीज समझ में आ गई होगी। तो मैं आशा ऐसी ही करता हूं आप लोगों से कि ये एकदम से बेहतर रूप से आपके समझ में आ गया होगा। ठीक है दोस्तों, तो बहुत बहुत धन्यवाद आपकी आज इस क्लास के लिए। Thank you.